नमस्कार, स्वागत है साथियों आप सभी का SPSHUKLA EDUCATE परिवार में। जैसा कि साथियों आप सभी को पता है कि जो शॉर्ट वीडियोस का क्रम है आपके बीच में प्रत्येक दिवस आता है। आप प्लेलिस्ट भी इसकी बनी हुई है, वहां से जा कर के आप देख सकते हैं। बड़े ही महत्वपूर्ण वीडियोस होते हैं ये, आपकी आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही रामबाण साबित होते हैं। कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को आपके बीच में जो कराया जाता है उसके साथ ही। तो आज का जो हमारे शॉर्ट वीडियोस का टर्म है, जो आज का हमारा पॉइंट है, जो आज हमारा व्यू है, जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं, वह है आपका रीतिकाल के सीमांकन को लेकर के। यानी रीतिकाल का सीमांकन कहने का मतलब कि रीतिकाल की जो समय सीमा थी उस समय सीमा को लेकर के किस तरीके से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन पर चर्चा और परिचर्चा होगी। तो सबसे पहले तो बच्चों आपको पता होगा कि रीतिकाल की अगर बात किया जाए, इस रीतिकाल शब्द में अगर देख रहे हैं तो एक बात आ रही है, रीति शब्द लिख रहा है। रीति का मतलब रिवाज से होता है, रीति का मतलब परंपरा से होता है, रीति का मतलब पद्धति से होता है, रीत का रीति का मतलब एक तरीके से शैली से होता है। रीति का मतलब जो चीज़ें आपके पूर्वज करते चले आए हैं, जिनके बीत जाने के बाद एक नया वर्ष आया, नया काल आया, जिसको हम आज भी माना। जैसे आप देखिए शादी विवाह पुराने परंपराओं में जो हो रहे थे आज भी उसी तरीके से हो रहे हैं। कुछ ऐसी धारणाएं जो थी उस समय की जाती थी आज भी उसी तरीके से की जाती है। क्यों की जाती है इसका बहुत मैटर नहीं करता कि क्यों की जाती है, इसके भी प्रमाणिक कारण हैं, वैज्ञानिक कारण हैं, लेकिन फिर भी ना जानने के बाद भी कुछ लोग उसको फॉलो करते हैं करते हैं। तो वही सेम स्थिति जब साहित्य की बात की जाती है, आदिकाल भक्ति काल के बाद साहित्य में एक नया चरमोत्कर्ष आता है, वहीं से जाकर के रीतिकाल की शुरुआत होती है। वैसे रीति शब्द का अर्थ ही होता है, अगर देखा जाए तो रिंग एक प्रत्यय होता है, रिंग प्रत्यय में एक तीन प्रत्यय के साथ, यानी रिंग जो धातु है, रिंग धातु में एक तीन प्रत्यय के योग से बनता है। इस पर तो चर्चा होती रहेगी। इस शॉर्ट वीडियोस का जो एकमात्र उद्देश्य है वह है आपको रीतिकाल के विषय में समय सीमा से अवगत कराना। वैसे जो इसकी प्रमाणिक समय सीमा मानी जाती है वह संवत 1700 से लेकर के 1900 विक्रमी तक मानी जाती है। कब से कब तक? संवत 1700 से 1900 विक्रमी तक, अर्थात वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस, वर्ष सोलह सौ तिरालीस से लेकर के अठारह सौ तिरालीस ईस्वी का जो समय है साथियों वह रीतिकाल का माना जाता है। रीतिकाल की जब बात की जाती है, साहित्य की बात आती है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का नाम सर्वोपरि ही लिया जाता है। उनका एक कथन है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, कई बार पूछा गया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इसमें संदेह नहीं कि काव्य रीति का सम्यक समावेश पहले पहल आचार्य केशव ने ही किया, पर हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया के प्रायः 50 वर्ष पीछे चला और वह भी एक भिन्न आदर्श को लेकर, केशव के आदर्श को लेकर नहीं। हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली, अतः रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से मानना चाहिए। यानी चिंतामणि त्रिपाठी की जब बात की जा रही है तो एक तरीके से इन्हीं से मानना चाहिए। अब अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बातें की है। आप रामचंद्र शुक्ल की बात करते तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि आश्रयदाता राजाओं की अभिरुचि के कारण रीतिकाल का उदय हुआ। वहीं हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा कि संस्कृत के लक्षण ग्रंथों से प्रेरणा लेकर रीति काव्य लिखा गया, जो कि फलस्वरूप आज आपके बीच में है। डॉक्टर नगेंद्र ने कहा कि दरबारी संस्कृति के प्रभाव से कभी हताश और निराश हो गए थे, उसके फलस्वरूप उन्होंने रीति ग्रंथ या रीति काव्य लिखना प्रारंभ किया। डॉक्टर नामवर सिंह ने लिखा कि काव्य में नवीनता लाने के लिए ही रीति काव्य लिखा गया। तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बातें की। फिर भी जो राम कुमार वर्मा के अगर कथन की बात की जाती है तो उन्होंने कहा कि इस काल को कला काल का नाम देना समीचीन होता है। रीति काव्य और श्रृंगार काव्य के साथ इन काल में इतनी अधिक प्रवृत्तियां, विचारधाराएं, ललित शिल्प की साधारणताएं, जो कुछ विशेषताएं होती हैं वह देखने को मिली, जिसके आधार पर इन्होंने जो है इसको जो है एक अलग अलग से अलग जगाने का काल भी कहा। फिर वहीं पर रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि वास्तव में श्रृंगार और वीर इन दो रसों की कविता ही इस काल में हुई। प्रधानता श्रृंगार रस की रही, लेकिन इसके अलावा भी इसमें जो है इनके काल के आधार को लेकर के कोई श्रृंगार कहा तो कोई कुछ कहा, तो अलग-अलग तरीके से अभिव्यक्ति की बात की जाती है। वहीं विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की बात करें तो उन्होंने कहा कि यदि रीति काल के समस्त ग्रंथों को छानबीन की जाए तो स्पष्ट होता है कि सब प्रकार के ग्रंथों में श्रृंगार किसी न किसी रूप में परिणाम में अवश्य मिल जाता है। डॉक्टर भगीरथ ने अगर देखा जाए तो कुछ हद तक बहुत सी कथनों पर चर्चा किया। इसी में मिश्र बंधुओं ने अपने जो है मिश्र बंधु विनोद में बहुत सी बातें लिखी। तो अलग-अलग लोगों की अनुसार अलग-अलग बातें होती हैं, लेकिन फिर भी इनके कथन की अगर बात करें कि रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से मानना चाहिए। यानी जब रीतिकाल के आप प्रस्तोता की बात करते हो, रीतिकाल के प्रवर्तक की बात की जाती है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आपसे पूछ लिया जाए कि प्रवर्तक कौन है, तो चिंतामणि त्रिपाठी को ही माना जाता है। जबकि डॉक्टर नगेंद्र विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के अनुसार बात किया जाता है तो केशव दास को माना जाता है। वहीं पर अलग-अलग धारणाएं हैं, अलग अलग यानी कहने का मीन्स क्या है, अलग-अलग लोगों की धारणाएं हैं। फिर भी इस पर चर्चा का विषय हमारा अगले पार्ट में रहेगा। बस इतना सा केवल बताना है कि हाँ वो क्या लिखते हैं इसके बारे में। फिर उन्होंने कहा कि संवत 1700 के कुछ आगे पीछे काव्य विवेक, कविकुल कल्पतरु और काव्य प्रकाश शीर्षक से तीन ग्रंथ लिखकर काव्य के सब अंगों को निरूपण किया और पिंगल या छंद शास्त्र पर भी एक पुस्तक लिखी। तो कहने का मतलब क्या है कि आप अगर बात करें चिंतामणि त्रिपाठी की तो बहुत बड़ा रोल होता है। इनकी एक निबंध भी है चिंतामणि, चिंतामणि निबंध और चिंतामणि त्रिपाठी दोनों में अंतर ही, इस बात को बेशक आप जानते रहिए। आइए अब बात कर लेते हैं इनकी समय सीमांकन को लेकर के। कई बार आप UGC NET JRF जैसी परीक्षाओं में भी बैठते हैं या आप TGT, PGT, LT grade जैसी परीक्षाओं में बैठते हैं तो वहाँ पर आपका प्रश्न पूछ लिया जाता है।
रीतिकाल की समय सीमा को लेकर के। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संवत 1700 से 1600 और संवत 1700 से 1900 विक्रमी, अगर आप इसको वर्ष में चेंज करने का प्रयास करेंगे तो वही आपका सत्तावन घट जाएगा, यानी आप निकालेंगे तो आ जाएगा कि सोलह सौ तिरालीस से लेकर के अठारह सौ तिरालीस ईस्वी हो जाएगा। ठीक है, तो ये मैटर नहीं करता है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी, डॉक्टर राम कुमार वर्मा संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी, डॉक्टर श्याम सुंदर दास संवत सत्रह सौ उन्नीस सौ विक्रमी, पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र संवत सोलह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी की बात कर रहे हैं। मिश्र बंधुओं ने संवत सोलह सौ इक्यासी से अठारह सौ नवासी विक्रमी, एफ ई के ने संवत पंद्रह सौ पचास से अठारह सौ की बात करें अठारह सौ विक्रमी। फिर जॉर्ज ग्रियर्सन की बात करें जिन्होंने सबसे पहले काल विभाजन की बात की थी, उनके अनुसार सन 1580 से लेकर के सोलह सौ बानवे ईस्वी, ये इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर सूर्यकांत शास्त्री संवत 1500 से 1800 विक्रमी, रमाशंकर शुक्ल रसाल संवत 1600 से 1800 विक्रमी, चतुर्सेन शास्त्री संवत 1623 से 1833 विक्रमी। डॉक्टर बच्चन सिंह इंपॉर्टेंट है, काफ़ी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, संवत 1650 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। डॉक्टर राम खिलावन पांडे सन 1601 से 1800 ईस्वी। अब ये देखिए सन और संवत में कभी-कभी आपसे कंफ्यूजन होता है, इस चीज़ को भी ध्यान दीजिएगा। डॉक्टर गणपत चंद्र गुप्त सन 1600 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी और डॉक्टर नगेंद्र ने सत्रहवीं शताब्दी के मध्य से उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य तक। तो इतने ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जितने भी आपके जो है इतिहासकार से प्रश्न बन सकते हैं उनको मैंने जो है प्रयास किया कि आपके बीच में करा दिया जाए। एक प्रश्न जिसका जवाब हर एक दिन की भांति आपको कमेंट के माध्यम से देना होता है, और जो बच्चे पहली बार विजिट करें उन्हें बता देना चाहूँगा कि हिंदी की एक शॉर्ट वीडियोज़ की प्लेलिस्ट है, आप जाके प्लेलिस्ट देखिएगा, वो बहुत ही ज़बरदस्त प्लेलिस्ट है साथियों, आपके एग्ज़ाम के लिए रामबाण साबित होती है और हर एक पॉइंट को, क्वेश्चंस को बहुत ही टुकड़े टुकड़े में करके वहाँ बताया गया है, तो उसे ज़रूर देखिएगा। आइए इस प्रश्न का जवाब, जिसका जवाब देना है करंट के, कमेंट के माध्यम से, रीतिकाल का सर्वमान्य समय क्या होगा? संवत सोलह सौ इक्यासी से अठारह सौ नवासी विक्रमी, संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी, सन सोलह सौ से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी, सन सोलह सौ पचास से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। तो आप बच्चों को इस प्रश्न का जवाब देना है कमेंट के माध्यम से, और हो सके तो बहुत अच्छे से कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले पार्ट में इसके आगे की कहानी के साथ। तो आज के सेशन में आशा करता हूँ कि चीज़ें समझ में आई होंगी। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अभी भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। किसी प्रकार के सुझाव के लिए या किस पॉइंट पर आप चाहते हो कि शॉर्ट वीडियोज़ लाया जाए जिस पर अभी तक मैंने नहीं बनाया है, तो ज़रूर आप कमेंट करके बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, all the best, take care.